प्रयागराज में उमेश पाल मड़केस में योगी सरकार ने कड़े तेवर दिखाए। अतीक एहमद के करीबियों के ठिकानों पर बुल्डोज़ चला। अतीक के करीबी और हत्याकांद के आरोपी जफर एहमद के घर को जमीदोच कर दिया गया। इससे पहले जफर के घर से हतियार भी बरामद किये गए। इसी घर में अतीक का परिवार किराए पर रहता था। जफर के घर से तलवार, पिस्टल और राइफल भी मिली है। जफर के दो मंजला मकान को प्रयागराज विकास प्राधिकरन की टीन गिरा रही है। दो मंजला घर की मार्केट वैल्यू क दर्ज कराया था। अतीक एहमद का चकिया स्थित मकान गिराए जाने के बाद वो अपने मायके में ही रह रही थी। अतीक की पतनी शाइस्ता परवीन ने जफर एहमद से इस मकान को किराए पर ले लिया था। शाइस्ता और उनका परिवार इसी मकान में दो साल से रह रह प्रयागराज विकास प्राधिकरन की और से जफर एहमद को बिना किसी नोटिस दिये ही अवैद तरीके से बुल्डोजर चलाया जा रहा है। ट्रांसफर का विरोध किया। कहा यूपी सरकार के कुछ मंत्रियों के बयान से ऐसा लगता है कि उनका फरजी एंकाउंटर किया जा सकता है। परवीन ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखा है। पत्र में मुख्यमंत्री योगी से उमेश पाल हत्याकांट की सीवियाई जाच कराने की मान की है। उमेश पाल हत्याकांद के बाद सीएम योगी ने विधानसभा में एलान किया था कि माफिया को मिट्टी में मिला देंगे। इसके बाद पुलिस और प्रशासन एक्षिन में दिख रहा है। एक आरोपी अर्बास का एंकाउंटर कर दिया गया है। सदाकत नाम के आरोपी को पकर दिया। वहीं हत्याकांद में इस्तिमाल क्वेटा कार के मालिक बिडीयानी बेचने वाले नपीस को भी पुलिस के हिरासत ने लिया है। उमें इसके बाद पुलिस और प्रशासन एक्षिन में दिख रहा है। एक आरोपी अर्बास का एंकाउंटर को पकर दिया। वह इस्तिमाल प्रेखा कार के मालिक दुव्यानी बेचने वाले लख्रस को भी पुलिस ने हिरासते हैं। आपसे जरूर कहना था कि आपका बेटा संदीप हमारे फोर्स का एक बहुत भादूर सिपाई था और उसने अपनी ड्यूटी करतव के लिए अपनी जान की कुर्वानी दी है। आग उसकी याद को हमेशा आपने पास संजोगे रखेगा। और आज मैंने आपके पास में एसस परवार के रूप में हैं अपने बच्चों का साथ कभी छोड़ते नहीं है और आपके परवार का हम लोग ख्याल रखेंगे। आप इसकी संदीप की पत्नी का क्या आल चाले अभी। गुल्पोर चरगा तब यह खराब की। अच्छा इसको अलग से कोई डॉक्टरी और इनके जितने देयक हैं जो अभी मैं सीपी प्रयाग्राच को बता दूँगा तो जल्दी इनको बनवा देंगे जी और एक अधिकारी की ड्यूटी लगाई है कि मतलब अभी तो कुछ दिन तो एक दिन छोड़के आये डेली आये थाना जेक्स टेली इनका पूश हाल चा सब्सक्राइब करा दीजिए चाहे तो अपने साथ ले जाएगा और वस्क्राइब में बढ़ती करा दीजिए का इन लोगों के रहने के खाने का इंसाब करा दीजिए वहां पर परवार के रूप में इनको आठ पकड़के रखी है इनका ठोड़ना नहीं इनको बिल्कुल संत्राम जी से बात करा दीजिए हां संत्राम जी मेरा जो मुबाइल नंबर है यह मैं सब्सक्राइब को बोल दूगा आपके इनको लिखके दे देंगे जिए चौरांबे पांसो चौवालेज डबल जीरो वन टूवन है वह मैं अपने पास ही रखता हूं तो यह इस पर आत्मा को शांती देगा आपके जितने भी आईजन होंगे उनका भी हम क्याल रखेंगे ठीक है कोई और बात आपको कहनी हो तो आप दुझे बता जीजिए अब नवकरी चाहिए और माईजा भाय तो एक दुसरे गर में राता हूं चाचा जी कथा ठीक है अब हम माने मुख्यमंत्री जी से अन्रोद करके आपका जो सरकारी आवास बनते हैं प्रद्धान मंत्री आवास योजना में या राज्य सरकार की आवास योजना में वो प्र एक प्रौड़ा या Шण योजना में अंडुक्यमंत्री जी से अम्रोद करके आपके गाओं की सड़क प्रौड़ा जाँगे और अन्या जितनी विच्छा या करवा देंगे जो आप मेरा नंबर ले लिएका और कभी कोई दिक्कत हो तो तुरंद बता दीजीएगा yup थेक, thank you नमस्कर आप्न, जैयन मुप्रशीय को तुम झाए